Hello students, RCI education hub Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। देखिए बेटा, लास्ट क्लास में, पिछली क्लास में हमने बताया था स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन द्वारा महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित है ये रचना। इसमें हमने द्विवेदी जी का जीवन परिचय आपको बता दिया है, ठीक है। इसके बाद शुरू होता है पाठ परिचय। देखिए पेज नंबर 61, अपनी किताब का पेज नंबर 61 निकालिए। आज हम पाठ परिचय पढ़ेंगे। देखिए पाठ परिचय में द्विवेदी जी ने क्या कहा है। प्रस्तुत निबंध, ये कैसी रचना है? निबंध रचना है। प्रस्तुत निबंध द्विवेदी जी के महिला मोद शीर्षक निबंध संग्रह से लिया गया है। जैसा कि आपको पहले भी बताया जा चुका है कि ये किस शीर्षक से लिया गया है। यह निबंध महिला मोद कोई शीर्षक है, निबंध संग्रह है, उससे लिया गया है। यह निबंध प्रथम बार सितंबर 1914 को सरस्वती पत्रिका के रूप में पढ़े लिखों का पांडित्य शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। अर्थात पहले इस रचना का नाम था पढ़े लिखों का पांडित्य, ठीक है। उसके बाद इसका रूप चेंज कर दिया, इसका नाम बदलकर स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन हुआ। 21वीं शताब्दी में स्त्रियां शिक्षा, विज्ञान, सरकारी सेवा, निजी क्षेत्र, व्यापार एवं वाणिज्य सहित सभी क्षेत्रों में पुरुषों से कंधे से कंधा मिलाकर समाज निर्माण एवं विकास में अपना क्या दे रही है? योगदान। कहने का तात्पर्य है कि स्त्री शिक्षा और पुरुष शिक्षा एक सिक्के के दो पहलू है, एक रथ के दो पहिए हैं। जिस प्रकार से एक रथ एक पहिए के सहारे सुचारू रूप से आगे नहीं चल सकता, आगे नहीं बढ़ सकता, उसी प्रकार हमारा देश भी उसी रथ के समान है और स्त्री शिक्षा तथा पुरुष शिक्षा उन दोनों पहियों के समान है। यदि हम स्त्री शिक्षा को बढ़ावा न दें और पुरुष शिक्षा को ही केवल बढ़ावा देते रहे तो कभी भी देश का संपूर्ण विकास नहीं हो सकता, क्योंकि जितनी भागीदारी, जितना योगदान पुरुष देते हैं देश सेवा में, देश के विकास में, उतना ही योगदान कौन देती है? स्त्रियां। तो 21वीं शताब्दी में स्त्रियां शिक्षा, विज्ञान, सरकारी सेवा, निजी क्षेत्र, व्यापार एवं वाणिज्य सहित सभी क्षेत्रों में पुरुषों से कंधे से कंधा मिलाकर समाज निर्माण एवं विकास में अपना क्या दे रही है? योगदान। लेकिन इस स्थिति में पहुंचने के लिए स्त्री शिक्षा के पक्षधर सुधारकों को पुरुष प्रधान एवं रूढ़िवादी समाज से क्या करना पड़ा है? कड़ा संघर्ष। देखिए, जब स्त्रियां आगे बढ़ रही थी, स्त्रियों को प्राथमिकता दी जा रही थी, स्त्रियां कंधे से कंधा मिलाकर देश सेवा में अपना योगदान दे रही थी, उस समय समाज में कुछ ऐसे कुतर्के आ गए थे, कुछ ऐसे विरोधी आ गए थे जो स्त्री शिक्षा को बढ़ावा देने से रोक रहे थे या उनका विरोध कर रहे थे। उस समय जो स्त्री शिक्षा के पक्षधर थे, ठीक है, उन पक्षधरों ने, जिनको हम सुधारक भी कह सकते हैं, स्त्री शिक्षा के सुधारक या उनके हितैषी कह सकते हैं, उनको पुरुष प्रधान, ऐसा समाज जिसमें पुरुष ही प्रधान है, ठीक है, स्त्री का कोई नाम नहीं है या उसका कोई महत्व नहीं है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है। तथा रूढ़िवादी समाज, ऐसा समाज जिसमें अंधविश्वासों को ज्यादा बढ़ावा दिया जा रहा हो, जिसमें किंवदंतियां चलती हो, जिसमें नारी को अपमान की दृष्टि से देखा जाता हो, उस समाज से और पुरुष प्रधान समाज से कड़ा क्या करना पड़ा, संघर्ष। इसके बाद शुरू होता है प्रस्तुत निबंध स्त्री शिक्षा को समाज एवं परिवार के विघटन एवं पतन के लिए जिम्मेदार ठहराने वाली दकियानुसी सोच को अकाट्य तर्कों द्वारा सिरे से क्या करता है, खारिज करता है। देखिए बेटा, इसमें कुछ कठिन शब्द हैं, उन कठिन शब्दों को आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं या फिर सबसे पहले आप अपनी बुक में लिख सकते हैं पेंसिल की सहायता से। तो कठिन शब्द यहाँ कौन कौन से हैं, देखिए, जैसे पहला कठिन शब्द है विघटन। विघटन को हम पतन भी कह सकते हैं, ठीक है। दकियानुसी, दकियानुसी सोच, जिसको हम पुरानी सोच कहेंगे, ऐसी सोच जो घटिया सोच होती है जिसमें केवल लड़कों को ही वरीयता दी जाती है, लड़कों को ही प्राथमिकता दी जाती है, लड़कियों को कोई प्राथमिकता नहीं दी जाती। अकाट्य, जिन्हें काटा नहीं जा सकता। तर्क, विचार। तर्क शब्द का अर्थ क्या होता है, विचार। तो यहाँ कुछ कठिन शब्द आ रहे हैं, उनको आप नोट करेंगे। खारिज करना, रद्द करना, ठीक है। इसके बाद है साथ ही इसमें इन दकियानुसी एवं अप्रासंगिक, अप्रासंगिक जो प्रसंग में नहीं है, ठीक है, जिनका कोई सही जिक्र नहीं होता, जिनकी कोई सही चर्चा नहीं होती, परंपराओं के अंधानुकरण के बजाय विवेक सम्मत, ध्यानपूर्वक एवं तर्कपूर्ण परंपराओं को ही ग्रहण करने की क्या कही गई है बात। देखिए इसमें क्या कहना चाहता है द्विवेदी जी कि हमें प्राचीन परंपराओं के आधार पर कभी भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि कुछ प्राचीन परंपराएं कुछ अच्छी भी है और कुछ बुरी भी है। अर्थात पहले क्या होता था, प्राचीन समय में लड़कियों की जो शिक्षा थी उसको महत्व नहीं दिया जाता था, स्त्री शिक्षा को बढ़ावा नहीं दिया जाता था। तो बेटा इसमें जरूरी नहीं है कि जो प्राचीन परंपराएं चली आ रही है वर्षों से, सदियों से, हम सभी को अपने जीवन में ढाले, अपने जीवन में उतारे या उनका अनुसरण करें। जो हमें उचित लगती है, जो सही लगती है, उन्हें हम अपने जीवन में ढाल सकते हैं, लागू कर सकते हैं, अपना सकते हैं, उनके बलबूते पर हम चल सकते हैं। और जो कुछ समाज के हित में नहीं होती, स्त्री शिक्षा के जो विरुद्ध है, उन्हें हम अपने जीवन में नहीं ढाल सकते या हम उनको लागू नहीं कर सकते, उनके बलबूते पर नहीं चल सकते। इसके बाद रचनाकार कहते हैं, इसकी भाषा शैली हिंदी के द्विवेदी युगीन गद्य के एक बानगी एक सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो एक बार फिर से देखिए, पाठ परिचय को समझने की कोशिश करेंगे। प्रस्तुत निबंध द्विवेदी जी के महिला मोह शीर्षक निबंध से लिया गया है। यह निबंध प्रथम बार सितंबर 1914 में सरस्वती पत्रिका में पढ़े लिखों के पांडित्य के रूप में प्रकाशित हुआ था। यह आपको पहले बताया जा चुका है कि इसका पहले शीर्षक था पढ़े लिखों का पांडित्य। 21वीं शताब्दी में स्त्रियां सभी पदों पर विराजमान थी, सभी पदों पर आसीन थी, जैसे शिक्षा है, विज्ञान है, सरकारी सेवा है, निजी क्षेत्र है, व्यापार है, वाणिज्य, ठीक है, सहित सभी क्षेत्रों में पुरुषों से कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ रही थी। तभी तो देश का संपूर्ण क्या हो रहा था, विकास। लेकिन इस स्थिति में पहुंचने के लिए जो स्त्री शिक्षा के पक्षधर है, स्त्री शिक्षा के जो सुधारक है, उन्हें पुरुष प्रधान एवं रूढ़िवादी समाज से लोहा लेना पड़ा था, टक्कर लेनी पड़ी थी, आमना सामना हुआ था या कड़ा संघर्ष करना पड़ा था। प्रस्तुत निबंध स्त्री शिक्षा को समाज एवं परिवार के विघटन एवं पतन के लिए जिम्मेदार ठहराने वाली दकियानुसी सोच को अकाट्य तर्कों द्वारा सिरे से क्या करता है, खारिज। इसको समझने की कोशिश करना। देखिए, आज भी समाज में ऐसे सुशिक्षित लोग हैं, ऐसे सुसभ्य लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, जिन्होंने स्कूलों में शिक्षा प्राप्त की है, विश्वविद्यालयों में शिक्षा प्राप्त की है, लेकिन उसके बाद भी स्त्री शिक्षा को बढ़ावा नहीं देते या उनके विरुद्ध स्त्री शिक्षा के खिलाफ आवाज उठाते हैं। उनका कहना है कि यदि स्त्रियों को शिक्षा दी जाएगी, शिक्षा के अवसर प्रदान किए जाएंगे, तो वह उनके और उनके परिवार के नाश का, अनर्थ का क्या होगा कारण। यह कथन जो है ये सरासर गलत है, लेकिन जो विरोधी लोग हैं, जो कुतर्कों के रूप में, बुरे विचारों के रूप में प्रकट करते हैं, तो द्विवेदी जी उन बुरे विचारों का क्या करते हैं, खंडन करते हैं। इसके बाद बेटा पेज नंबर 61 पर ही हमारा पाठ शुरू हो गया है, जिसका शीर्षक आपको पेज के बीच में दिखाई दे रहा होगा मोटे मोटे अक्षरों में, स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन। इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसको, उसके बाद कठिन शब्द लिखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, बड़े शोक की बात है। शोक शब्द का अर्थ होता है दुख। शोक शब्द का अर्थ क्या होता है, दुख है, बड़े दुख की बात है। यह कथन किसका है? द्विवेदी जी का है। द्विवेदी जी ने कहा है कि बड़े दुख की बात है, आजकल भी ऐसे लोग विद्यमान हैं। विद्यमान का मतलब होता है मौजूद है, जो स्त्रियों को पढ़ाना, उनके का मतलब स्त्रियों के और उनके गृह सुख, घर के सुख के नाश का क्या समझते हैं, कारण समझते हैं। देखिए द्विवेदी ने साफ कहा है, साफ साफ शब्दों में कि बड़े दुख की बात है कि आज भी समाज में ऐसे सुशिक्षित लोग हैं, सुसभ्य लोग हैं, जो स्त्रियों को पढ़ाना, स्त्रियों को शिक्षा प्रदान करना, शिक्षा के अवसर प्रदान करना, उनके और गृह सुख के नाश का क्या समझते हैं, कारण समझते हैं। और लोग भी ऐसे वैसे नहीं है, वो अनपढ़ नहीं है, गंवार नहीं है, कम पढ़े लिखे नहीं है। यदि कम पढ़े लिखे हो, अनपढ़ हो, गंवार हो, जिन्होंने शिक्षा प्राप्त की ही नहीं, जो शिक्षा का महत्व ही नहीं जानते कि शिक्षा क्या होती है, जो शिक्षा से अनभिज्ञ हैं, लेकिन वो पढ़े लिखे होने के बाद भी स्त्री शिक्षा के विरोधी बनकर बैठे हैं और उनके विरुद्ध आवाज उठाते हैं या कुतर्क बुरे विचार प्रकट करते हैं। लोग भी ऐसे वैसे नहीं, सुशिक्षित लोग, ऐसे लोग जिन्होंने बड़े बड़े स्कूलों और शायद कॉलेजों में भी शिक्षा पाई है, जो धर्मशास्त्र यानी जो विरुद्ध स्त्री शिक्षा के खिलाफ आवाज उठाते हैं, उन्होंने धर्मशास्त्र और संस्कृत के ग्रंथ साहित्य से परिचय रखते हैं। देखिए धर्मशास्त्र के की जो धर्मशास्त्र के जानकार हैं, धर्म का जो शास्त्र है उनके जानकार हैं, संस्कृत के ग्रंथ भी उन्होंने पढ़े हैं, संस्कृत साहित्य भी पढ़ा है, इसका मतलब वो पढ़े लिखे हैं। और जिनका पेशा, पेशा शब्द है, पेशा का अर्थ होता है कार्य, यानी मुख्य जो कार्य होता है उसको पेशा कहा जाता है। कि जिनका पेशा, जिनका मुख्य कार्य क्या है, कुशिक्षितों को यानी अनपढ़ों को सुशिक्षित करना, अच्छा ज्ञान प्रदान करना, उन्हें शिक्षित करना। और दूसरा कार्य क्या है उनका, जो विरुद्ध आवाज उठाते हैं, कुमार्गगामियों को, ऐसे लोग जो बुरे रास्ते की ओर चल पड़ते हैं उनको सुमार्गगामी बनाना, यानी अच्छे रास्ते पर लाना, सही रास्ते पर लाना। और अधार्मिकों को, जो धर्म का महत्व नहीं जानते, जो अधार्मिक है, ठीक है, जो धर्म रहित है, धर्म का सार नहीं समझते, उनको धर्म तत्व समझाना। धर्म तत्व का मतलब होता है धर्म का सार समझाना, धर्म की महिमा समझाना। देखिए बेटा, आपको फिर बताया जा रहा है, द्विवेदी जी कहते हैं कि बड़े दुख की बात है, आजकल भी ऐसे लोग विद्यमान हैं जो स्त्रियों को पढ़ाना उनके और उनके घर के सुख का क्या समझते हैं, नाश का कारण। वे लोग ऐसे वैसे नहीं है, सुशिक्षित है, ऐसे लोग हैं जिन्होंने बड़े बड़े स्कूलों और कॉलेजों में भी क्या पाई है, शिक्षा पाई है, जिनका मुख्य कार्य है कुशिक्षितों को शिक्षित करना, अधार्मिकों को धर्म का सार बताना, धर्म तत्व समझाना, या फिर कुमार्गामियों को सुमार्गामी सुमार्गामी बनाना। देखिए, आश्चर्य की बात यह है कि पढ़े लिखे होने के बाद भी स्त्री शिक्षा के विरुद्ध आवाज उठाते हैं। वो किस प्रकार अपने विचार प्रकट करते हैं, किस प्रकार अपने तर्क प्रस्तुत करते हैं, किस प्रकार अपनी दलील प्रकट करते हैं, उनकी दलीलें सुने लीजिए। तो बेटा आपको अपनी किताब में अपने पेज में तीन बिंदु दिख रहे होंगे, पहला, दूसरा और तीसरा। ये तीन बिंदु, ये तीन दलीलें, ये तीन विचार किसके हैं? विरोधियों के। देखिए भ्रमित मत होना, इसमें सबसे पहले जो विचार आ रहे हैं वो विरोधियों के हैं, यानी स्त्री शिक्षा का विरोध करते हुए वो किस प्रकार से अपने विचार प्रकट करते हैं। नंबर 1, पुराने संस्कृत कवियों के नाटकों में कुलीन स्त्रियों से अनपढ़ों की भाषा में बातें कराई गई है। देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि पहले क्या हुआ करता था बेटा, पहले दो भाषाएं चला करती थी। कितनी भाषा है? दो। एक तो थी प्राकृत भाषा और दूसरी थी संस्कृत भाषा। दो भाषाएं चला करती थी पहले मुख्य रूप से, वैसे तो और भी थी, सहायक भाषा के रूप में जानी जाती है वो। पहली है प्राकृत भाषा और एक है संस्कृत भाषा। देखिए समाज के अधिकांश लोग, जिसमें बच्चे भी हैं, वृद्ध भी हैं, कुछ लोग भी हैं, कुछ युवा भी हैं और स्त्रियां, अक्सर सभी यानी अधिकांश जनसमूह के द्वारा जो भाषा बोली गई है वो है प्राकृत भाषा। जो पुरुष नाटकों में भूमिका अदा किया करते थे, नाटकों में भूमिका निभाया करते थे, नाटकों में जिस भाषा का समावेश रहा है वो है संस्कृत भाषा। यानी पढ़े लिखों की जो भाषा थी वो दोनों मानी गई है, प्राकृत भाषा भी और संस्कृत भाषा भी। देखिए आज हम जिस प्रकार से हिंदी भाषा बोलते हैं, अधिकांश जन समूह हिंदी भाषा बोलता है, समझता है, पढ़ता है, लिखता है, उसी प्रकार से प्राचीन समय में अधिकांश लोगों के द्वारा कौन सी भाषा बोली गई है? प्राकृत भाषा। ठीक है, कुछ चुने हुए गिने चुने लोगों के द्वारा ही कौन सी भाषा बोली जाती थी? संस्कृत भाषा। तो कहने का मतलब है कि जिस प्रकार से आज पढ़े लिखों की भाषा हिंदी है, ठीक है, यानी हिंदी को पढ़े लिखों की भाषा कही जाती है, मानी जाती है, समझी जाती है, उसी प्रकार से प्राकृत भाषा भी प्राचीन काल में पढ़े लिखों की क्या थी? भाषा। लेकिन जो स्त्री शिक्षा के विरोधी है वो क्या कहते हैं कि प्राकृत भाषा पढ़े लिखों की भाषा नहीं है, अनपढ़ों की भाषा है, गंवार की भाषा है।
जबकि प्राकृत भाषा अनपढ़ और गंवार की भाषा नहीं थी। तो ये इसमें दो बात भाषाओं के बारे में चर्चा चलेगी, आपको पहले बताया जा चुका है। नंबर 1 पॉइंट पर फिर आते हैं, जो कुतर्की हैं, बुरे विचार प्रकट करने वाले, वो पहली दलील क्या प्रकट करते हैं? पुराने संस्कृत कवियों के नाटकों में कुलीन स्त्रियों से अनपढ़ों की भाषा में बातें कराई गई। पहले नाटक खेले जाते थे, नाटकों की रचना हुआ करती थी, उसमें पुरुष भी भाग लिया करते थे और स्त्रियां भी भाग लिया करती थी। तो स्त्रियों पहले छूट दी गई थी आचार्यों के द्वारा कि जो पुरुष नाटकों में भूमिका अदा करेंगे वो बोलेंगे संस्कृत, उसके अलावा जो भी शेष हैं वो प्राकृत भाषा बोल सकते हैं। तो स्त्रियों ने नाटकों में कौन सी भाषा बोली है? प्राकृत। तो उनका यही है कहना कि प्राकृत भाषा अनपढ़ और गंवारों की क्या रही है भाषा, जबकि प्राकृत भाषा अनपढ़ गंवारों की भाषा नहीं थी, ये पढ़े लिखों की भाषा थी। जिस प्रकार से आज हम हिंदी भाषा पढ़कर ऊंचे ऊंचे पदों पर पहुंच जाते, उसी प्रकार प्राचीन समय में भी प्राकृत भाषा पढ़कर, ठीक है, ऊंचे पदों पर पहुंचा करते थे। इससे प्रमाणित है, इससे साबित है कि इस देश में स्त्रियों को पढ़ाने की क्या नहीं थी, चाल नहीं थी। विरोधियों को केवल बहाना चाहिए। इसमें कहा गया है, एक शब्द है चाल, चाल का अर्थ है परंपरा, चाल शब्द का अर्थ क्या है? परंपरा। देखिए विरोधियों का कहना है कि अनपढ़ों की भाषा में अध्ययन करवाना, अनपढ़ों की भाषा पढ़ाना गंवारों की भाषा कही जाती है। दूसरे शब्दों में जो विरोधी है वो ये भी कहते हैं कि प्राचीन समय में स्त्रियों को पढ़ाने की क्या नहीं थी, चाल नहीं थी, परंपरा नहीं। बेटा परंपरा जरूर थी, जैसे आज है उसी प्रकार से परंपरा जरूर थी, लेकिन उसका रूप अलग था। यदि होती तो इतिहास पुराण आदि में उनको पढ़ाने की नियमबद्ध प्रणाली जरूर लिखी मिलती। उनका कहना है कि यदि प्राचीन समय में स्त्रियों को पढ़ाने की परंपरा होती तो किसी इतिहास में कहीं भी किसी पोथी पुराण में स्त्रियों के नाम जरूर लिखे मिलते। दूसरा विचार उन्होंने प्रकट किया है, स्त्रियों को पढ़ाने से क्या होते हैं, अनर्थ होते हैं। अनर्थ शब्द का अर्थ होता है सर्वनाश। उनका कहना है कि स्त्रियों को पढ़ाने से क्या होते हैं, अनर्थ यानी सर्वनाश, सब कुछ ही नष्ट हो जाता है। ऐसा होता है क्या? यानी सर्वनाश में शिक्षा को दोषी नहीं ठहरा सकते, हम पढ़ाई को दोषी नहीं ठहरा सकते। उसके बाद कहा है कि शकुंतला इतना कम पढ़ी लिखी थी या इतना कम पढ़ी थी कि गंवारों की भाषा में मुश्किल से एक छोटा सा श्लोक लिख लिख सकी, उस पर भी उसकी इस इतनी कम शिक्षा ने क्या कर डाला, अनर्थ कर डाला। शकुंतला ने जो कटु वाक्य दुष्यंत को कहे वह इस पढ़ाई का ही क्या है, दुष्परिणाम। देखिए इसमें एक छोटी सी कहानी है। विरोधियों का क्या कहना है पहले तो ये सुने कि शकुंतला ने गंवारों की भाषा पढ़ी है। गंवारों की भाषा, उनका कहना प्राकृत भाषा को, जबकि प्राकृत भाषा गंवारों की भाषा नहीं थी। कि शकुंतला इतनी कम पढ़ी लिखी थी या गंवारों की भाषा में एक श्लोक की रचना कर पाई। यदि वो पढ़ी लिखी होती या पढ़े लिखों की भाषा पढ़ती तो वह अपने पति को, दुष्यंत को कटु वचन नहीं कहती। यानी कटु वचन जो कहे है उसमें किसको दोषी ठहराया है, उसकी भाषा को। देखिए शकुंतला और दुष्यंत, इसका एक प्रसंग चलता है कि दुष्यंत ने शकुंतला से प्रेम विवाह किया था। कैसा विवाह? प्रेम विवाह। उसके बाद कुछ समय तक वो दोनों साथ रहे। एक समय ऐसा आया कि दुष्यंत शकुंतला को अकेली छोड़कर चला गया। उसके बाद शकुंतला ने बहुत लंबे समय तक उसकी बाट जोही, उसका इंतजार किया, लेकिन वह वापस नहीं लौटा। इस समय शकुंतला ने क्रोधित होकर दुष्यंत को क्या कहे थे, कटु वचन। देखिए साधारण सी बात है, किस प्रकार किसी स्त्री पर अत्याचार होता है, स्त्री के साथ अन्याय होता है, तो वह कटु वचन ही कहेगी, न कि मीठे वचन। लेकिन विरोधियों का कहना है कि शकुंतला ने गंवारों की भाषा पढ़ी है, अनपढ़ों की भाषा पढ़ी है, इसीलिए उन्होंने अपने पति को क्या कही है, कटु वचन। यदि किसी भी सामान्य स्त्री के साथ ऐसा व्यवहार होता है तो वह कटु वचन ही कहेगी, यह उसकी स्वाभाविक एक विशेषता बनती है। तीसरा विचार प्रकट किया है विरोधियों ने स्त्री शिक्षा का विरोध करते समय कि जिस भाषा में शकुंतला ने श्लोक रचा था वह अनपढ़ों की क्या थी, भाषा। यहाँ बात स्पष्ट होती है कि जिस भाषा में शकुंतला ने श्लोक रचा था, कौन सी भाषा में रचा था, प्राकृत भाषा में। बार बार उनका कहना है कि वह अनपढ़ों की भाषा है। बेटा प्राकृत भाषा को अनपढ़ों की भाषा बताया गया है विरोधियों के द्वारा, जबकि प्राकृत भाषा पढ़े लिखों की भाषा थी, अनपढ़ों की भाषा नहीं थी। अतएव इसलिए नागरिकों की भाषा की बात तो दूर रही, अनपढ़ गंवारों की भाषा पढ़ाना स्त्रियों को क्या करना है, बर्बाद। उनको कहना है कि यदि कोई प्राकृत भाषा में स्त्रियों को पढ़ाया जाएगा तो वह स्त्रियों को क्या करेगा, बर्बाद करेगा। देखिए इस प्रकार से तीन बिंदुओं के माध्यम से विरोधियों ने अपने कुतर्क, बुरे विचार, मन की बात कही है। अब आगे नेक्स्ट पेज पर महावीर प्रसाद द्विवेदी इन सभी विचारों का क्या करेंगे, खंडन करेंगे। ठीक है, इनके विरुद्ध आवाज उठाएंगे। तो पहला प्रश्न बढ़ता है कि स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन नामक रचना में द्विवेदी विरोधियों ने स्त्री शिक्षा के विरोध के संदर्भ में कौन कौन से विचार प्रकट किए हैं। तो ये 3 पॉइंट आपको याद करने पड़ेंगे। इस प्रश्न का उत्तर इन 3 पॉइंटों से निकलेगा, ठीक है। इसके बाद द्विवेदी जी ने किस प्रकार बुरे विचारों को खंडन किया वो आपको नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। तब तक आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे। धन्यवाद।